प्रेंट्स, स्वास्थे मंत्राले के अनुसार अभी तक भारत में कॉरोना वाइरस मरीजों की संख्या 4,67 होगी है जबकि इससे मरने वालों की मौत का आकड़ा 109 तक पहुंच गया है वहीं 292 लोगों को अब तक कॉरोना वाइरस संक्रमन से मुक्त कर लिया गया है और वे अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके हैं प्रिंट्स भारत में पिछले दिनों में कॉरोना वाइरस के मामले तेजी से बढ़े हैं और देश व्यापी लॉकडाउन के खतम होने में भी अब महस कुछ ही दिन बाकी रहे गए हैं ऐसे में भारत सरकाल पर लगाता दबाव बढ़ रहा था कि जादा से जादा चांच करके संक्रमित मरीजों की सही संख्या का पता लगाएं ताकि उसके अनुसार ही आगे की रननीती तै हो सकी इसी के चलते ICMR यानि Indian Council of Medical Research ने पिछले दिनों कोरोना वाइरस टेस्ट के लिए 10 लाख रैपिड एंटी बाडी टेस्ट कित मंगाने के बारे में बताया अब भारत में ये रैपिड एंटी बाडी टेस्ट शुरू किया जा रहा है जी हाँ डियर फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्र सीमा गुपता एक आयर्विदिक डॉक्टर और आज के वीडियो में चानते हैं कोरोना वाइरस रैपिड एंटी बाडी टेस्ट क्या है और पुराने चल रहे टेस्ट से ये कितना अलग है और कैसे और किन लोगों की होगी इससे चांच तो फ्रेंट्स वीडियो का लास तक जरूर देखे और अगर आप मेरे चानल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे आपडेट्स पाते रहने के लिए तो आएए सबसे पहले जानते हैं कि किन लोगों का होगा रैपिड एंटीबाडी टेस्ट इस एंटीबाडी टेस्ट में सभी जंदिक्त लोगों और पहले से बिमार इंफुलेंजा के रोगियों निमोनिया के मरीजियों, सामाने जुकाम, बुखार के रोगियों और संक्रमित वेक्ति के संपर्क में आ चुके लोगों का टेस्ट किया जाएगा ये जांच उन इलाकों में की जाएगी जहां पर कोरोना वाइरस के सबसे ज़्यादा मामले सामने आए हैं सरकारे ऐसे इलाकों को चिनहित करके जल्दी ही जांच की प्रक्रिया शुरू करेगी इस एंटिबाडी टेस्ट के द्वारा उन लोगों का भी पता लग जाएगा जो कोरोना वाइरस के संपर्क में तो आए थे हैं मगर जिनमें लक्षन नहीं दिखाई दिये अब जानते हैं कैसे किया जाएगा एंटिबाडी टेस्ट फ्रेंट्स इंडियन कॉंसिल आफ मैडिकल रिसर्च ने कोविट 19 टेस्ट के लिए नई गाइडलाइन्स जारी की हैं जिनमें पांच मिनट के अंदर रिजल्ट देने वाले रैपिड एंटिबाडी टेस्ट के जरिये अब चांच में तेजी लाई जाएगी रैपिड एंटिबाडी ब्लड टेस्ट में उंगली में सुई चुबोकर मरीज के खून का सैंपल लेकर टेस्ट केट पर उसके एंटिबाडी की मौजुदगी चेक की जाएगी इसका रिजल्ट पांच से लेकर पंदा मिनट में आ जाता है जो लोग कोरोना वारिस के संपर्क में आ चुके हैं उनके शरीर ने इस विशानू के खिलाफ एंटिबाडी बना दिया होगा ये एंटिबाडी खून में मौजूद होगा ऐसे में एंटिबाडी के द्वारा असानी से और जल्दी से इस बात का पता लगाया चा सकता है कि कितने लोग कोरोना वारिस के संपर्क में आ चुके हैं एंटिबाडी टेस्ट के बाद क्या होगा प्रेंट्स अगर किसी व्यक्ति का antibody test positive आता है तो उसके फिर पुराने तरीके यानि RT-PCR, Real-Time Polymerase Chain Reaction के द्वारा जांच की जाएगी ताकि व्यक्ति के शरीर में coronavirus की सही स्थिति का पता लग सकी इसी के अधार पर उस व्यक्ति को या तो quarantine किया जाएगा या इलाज के लिए भीजा जाएगा या रोग मुक्त मान लिया जाएगा वहीं अगर किसी व्यक्ति की चांच नेगेटिव आती है मगर उसमें coronavirus के सब भी लक्षन दिख रहे हैं तो उसे भी गंभिता के अधार पर RT-PCR यानि Real-Time Polymerase Chain Reaction टेस्ट के लिए भीजा जा सकता है या quarantine करके प्रयाप लक्षनों का इंतजार किया जा सकता है अगर किसी मरीज में antibody test negative आता है और बाद में RT-PCR टेस्ट भी negative आता है लेकिन उसमें समाने सर्दी चुखाम, बुखार, खांसी के लक्षन हैं तो इसके संभावना ज्यादा है कि उसे coronavirus नहीं बलकि किसी अन्य समाने flu के गारणिये समस्याएं हैं इस तरह जल्द से जल्द बड़े पहमाने पर इस test के द्वारा मरीजों की सही संख्या का पता लगा कर आगे की रंगनी दी तए की जा सकती है तो friends I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी बने रहें आईरवेट का इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करें आज ही और ऐसे अपडेट्स पाते रहने के लिए झाल झाल